पर्क में आप आगा है जतना कार्बन डायोकसाइड था सब आप बाहर कर दीजेगे पनिया जतना गंदा सरकार का पॉलिजी पाप के वज़ा से जो है पनिया जो है ज्यादा गंदा हो गया इसको भी बनाया गया पेडिकोर और मैनिकोर के लिए लेकिन आज अब इसमें साप ह है कसम से पता रहें पॉइंट फट गया है जूब नहीं नहीं है और जैने उच्छा मंत्री नहीं भिच्छा मंत्री है जारखंड के युवाओं को भिच्छा मांगने के लिए जाती धर्म जारखंड में कमाल का गराउंड है ऑक्सीजन पार्क उसका नाम है और अभी मैं उसी ऑक्सीजन पार्क में हूं यह ऑक्सीजन देता है जानते हैं किसको भ्रष्ट लोगों को देखिए यहां पर इमंदार युवा जो जारखंड के हैं वो जे एससी और जे पी एससी का जो नीती है नियोजन नीती उसे इतने फ्रस्टेट हो गाएं इतने परिसान हो गाएं कि आज जो है बेरोजगारी की आग में जो है वो जल के लिए मजबूर है सरकार आने से पहले कहा था कि हम पांच लाख हिवाओं को रोजगार देंगे कितनी सचाहिए बिल्कुल सारोजनी कहीं है महोदे ने अपने टूटर जो हमारे मानीने मुख्यमंतरी हमन सुर जिनोंने टूटर एकांट पर आपके जाई उनके पेजिस प हमारी कह सकते हैं कि हम बहुत जादा मुद्दों पर नहीं जाते नहीं तो अगर चात्र अगरा निती करना शुरू कर दिया ना तो वही कहा वातने कि जब जब चात्र बोला है रासिंग आसन्डोला है अब ही तक हम लोग मौका दे रहे हैं तीन साल हो गए इस सरकार को तीन नहीं साल हो गए तीन साल में एक भी न्युक्ति नहीं नहीं है और सबसे में तो इस पार्क में आप आ जतना कारबन डाव कर हैं और सरकार की जरक पांई गंदा बहुँलिए है is यूही तुम मुझसे वादा करते हो या निभाने का भी इरादा आज भी हमको हेमन्त है तो हिम्मत है लेकिन साइर इनके जो सीच्छा मंत्री हुँ बोलते है अरी तो रगवर्दास पाप था हम काहला दोें तो उनके पाप को अगर आप नहीं दोना चाहते हैं तो हम दोना चाहते हैं अब आएसा तो नहीं नहीं और यह हम को सपना था कि बनेंगे लेकिन आज तो मनुवादी कह दिया गया बहुत सारा मुद्दा है इस देश में 28 राज्य है और हमारी देश की लड़कियों का 38 टुकड़ा होता है मुझे पता है मेरे पिता जी सिवुस्वरन नहीं है वरना आज मैं भी हमन्त होता लेकिन मेरी नियत और मेरी निती इतना बढ़िया होती कि माहें अइसा नियूजन नीती बनाथा कि मनें बच्चा बैठा मेट्रिक पास गया नोकरीलो इन्होंने का मुर्गी पालन किजे इन्होंने का छगरी पालन किजे सब्सक्रण किये हैं क locks Tay भ्यार जी यूट नहीं बोल रहे हैं मानिय उच्छ नयाले एक ही तो है जनता का एक ही जगा उमीद है और हमानिय नयाले जब जब उधर रुख करता है तब तब नयाई मिलता है और हमको मिला मेंस देने के लिए भी मिला भैया मेरे पास माक्सिठ है हम लाए 621 फेल है और यह लाइकल नाया 615-616 उपास है बताइए कहां क्या यह अन्या है और उज़ नहीं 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 भया इस चीज में हम यही कहते हैं कि आईसा नियोजन निती बनाई अभी कौन बात है कि आप 10-12 वाला मेटर लेते है हैं दू साल उसमें घिच दिया अच्छा बनाए है देख रहा है इडिका रेड जो है लगाता अर्धा काधक पड़ रहा है अरे नहीं भाईया दूगों सिखवा को साथ दिया है और हेड और टेल नहीं है तुन्हों दने हेड़े है और जैने उचलाएंगे तो यहीं नहीं हम लोगों को टेल बोलने का मोका नहीं देंगे बड़ा गलत नियत है इस साल समझ यह हम 2013 से तैयारी कर रहे है कुनाल भाईया के साथ जूड के जो है इनके सब कुछ हम लेके पढ़ते हैं लेकिन नौकरी नहीं है पूरा महनत करते हैं क्यों बुढ़ा होंगे हम बुढ़ा मैं दहेजपर्था का बिरोद करता हूं बात है कि सीधा का सत्वाटी पकवान समझ रहे हम टी क्यों बोले क्योंकि वहां गाली है तो वही चीज है हम लोग जारखन के विद्ध्यार्थी सीधे हैं नहीं लड़ना जानते हैं हम लोग इंतजार करते हैं 2014 से आप जैस से का ए लेकिन हम लोग का नोकरी नहीं हुआ शुरू माता पिता को लागे कि नहीं बाल बच्चा जो है मेरा साधी विया सेट हो जाएगा तो अपना सेटल हो जाएगा लेकिन नोकरिया नहीं है सबसे बड़ी बात यह है अब उसका परिवार वाला रेडी नहीं है कि नहीं नोकरी लेकिन हमत है इनके लोचना नहीं कर रहा हूं लेकिन मुझे अपसोस है कि मेरे पिदाजी सीवुसोरिन है नहीं समझ रहना अगर होते तो हम भी राजगद्धी समालते और हम इनको कहते हैं कि इस राइज का जो भवी से है इस राइज को जो आगे लेके जाएगा वह युवा सबसे बड़ा बिडमना इस बात का है विया कि हम जैसे सीजल सचिवाले साय का त्यारी करते हैं तो 2015 से अभी तक सीजल का बाहली कंपलीट ने होने पाया है तो 2015 में निकली थी बेकेंसी उसकी उसके बाद रध हो गया एकजाम होने के बाद फिर दोजार 21 में निकला नियोजाड निती रद होने के बाद फिर से रद हो गया अब ये फिर 2022 में निकला भीच talkinntshift प्रूंची 2020 में निती रद होने के बाद फिर सरो गया बदिपांदर से लेकर कि है कि हम लोग जारखंड की अभ्यर्थी हैं और हम लोग का कंसर्ण किलियर है पहली बात तो हमारे जो है स्टेट में 2018 से लेकर करके अभी तक एक भी जो है वेकेंसी कंप्लीट नहीं हुई रीजन क्या है लगतार ऐसे नियू जनिती बनी जो कोड के लफ़ाव में फस गई और सब्सक्राइब करते हैं और नोकरी की तयारी जो है ना गरीब के ही बच्चे करते हैं सीबू सोरेन का बच्चा जो है वो नोकरी की तयारी नहीं करता है वो लूट की तयारी करता है और आप लूटे हैं इसलिए आपके उपर एडी का हमेशा रेड होता है है मन सोरेन जी है मन्त है तो बच्चों को यहां पे दिक्कत है दिक्कत नहीं होना चाहिए पांच लाख इवाओं को रोजगार देने की बात किये थे काए नहीं दिये नहीं हाँ लूट करते रहें आप लोग उवाओं को रोजगार नहीं मिला और याम उफ दिया जाए कभी यह फलाना डिकाना और यह लोग बटे रहेंगे एक बार जाल फेकेगा यह लोग फस जाएंगे सचाई यहीं है कोट ने यहीं बोला भी अभी के बर्तमान जो नियोजनितिक जो है इसको स्क्रब किया गया कोट से उसने बोला कि आठकर 14 आठकर 15 और 16 का वाइलेशन हो र करने वाला नहीं ठीक है अगर सच के लिए अगर आगे लड़ेंगे तो बाधा जरूर रहेगी और वो हम इसा लड़ेंगे किसी के कहने से रुकेंगे नहीं डरेंगे कि वाओं को रोजगार देने की बात जो है आदर्णिया सीबू सोरेन के बेटा हैमन सोरेन ने किया था चुनाव से पहले और यह पेपर का कटिंग है और पांच लाखी वाओं का जो है हक जो है चुनाव के बाद मार गए खा गए इसलिए इडी इंकम टेक्स और सीबी आई उनके उपर रेड मार रहा है यह देखिए सिक्षा मंत्री सिक्षा मंत्री का बोलते हैं क्या मंत्री सिक्षा मंत्री मंत्री नहीं बिच्षा मंत्री है उजारखंड के युवाओं को विच्षा मांगने के लिए काम कर रहे हैं उनसे पूछा जाता है तो बोलते हैं रगवर दास का पाप है यही तो सबसे बड़ी बीडम्मना है बहुत बड़ी भूल है हमको पांडे में बाटते हैं जरकंड का जो जनता है उसको सिक्षा मंत्री पांडे और माजी में बाटते हैं तो गया दस साली 2023 आ गया 2013 से लगे थे चल रहा है इस चल रहा है और रहाबाद की तयारी का तो यहां का जो आलम है नोकरी तो मिला नहीं लेकिन अब हम एक सिछक बन गए हैं और मेरा काम इतना ही है कि हम जतना अधिक से अधिक लोगों को अब ठाक सके अब हम भी तो वहीं न गया होता तो अभी हम अपने स्टेट का यहां पर सेवा करते हैं लेकिन इभी बात हमको पता चला कि हम डीएसपी बन जाते तो अपना ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए भी हमको 50 लाग पैकेट में रखना पड़ता इवी बात है इस रज की सचाई है यहां के जो नेता मंत अच्छा थोड़ी ना है भाईया पैसवा रहेगा हरा हरा नोट रहेगा नहीं अब तो लाल हो गया लाल लाल नोट रहेगा तब जो है जिन्दगी बनेगा हम लोग का अब एक चीज और है लास्ट में हम एक चीज बोलेंगे कि यहां पर एक बढ़िया नियोजन निती बन सवामीधान दिवस के दिन सवामीधान के फूजा करेंगे और उसी सवामीधान का बखिया उधरेंगे आरिकल 15 में लिखा हुआ है कि जाती रंग भेदभाव जन्मस्थान के अधार पर किसी को भेदभाव नहीं किया जाएगा लेकिन जार्खंड की रगों रग में इन लो लगाया हूँ आप देख सकते हैं अधर समय आप से मिलने के में यहां पर आयों का कर रहा है जब जब आप लोग बटियेगा बरबाद हो यह आप लोग बट जाते हैं लेकिन आप भी पालिये सुवर और मुर्गा आपका बच्वा भी पाले सुवर और मुर्गा उनके बच कुछे बिदेश पढ़े और यहां के लोग मुर्गा पालना जो है वो गुना नहीं है मैं फिर से काई देना चाहता हूं लेकिन जो सजेशन आप इन बच्चों को दे रहा है वो सजेशन आप अपने बच्चों को नॉन मैट्रिक मैट्रिक फेल सिक्षा मंत्री जी आप कुछ पढ़े लिखे भी हैं लेकिन उनकी बात सुना ही नहीं जाती स्रीफ वने नॉनली जो है एक ही मुद्दा है कि किसी भी हिसाब से नौकरी नहीं देनी है मुद्दो को भढ़का के रखना है आपस में बाट के रखना है हमारी राजनीतिक रोटी सीखती रहे तुमें और रोजघार नहीं मिलेगा तो एस सी वॉоры गोला जैंनल से लड़ेगा और वापस में लटते रहों और हम सब का हक्कमार के मलाई खाते रहेंги और सब्सक्राइबीह से सबसे बड़ी बात है कि यहां पे जो सरकार के जो मुदा है पहले एगो लुटेगा पिर अगली पर सरकार बदल जागा तो लुटेगा पिर बदल जाएगा तो लुटेगा जिसको मुखा मिलेगा लुटता ही है मुदा मुदा सुनिए जाती धर्म और मैं बतारों कि कोई भी लोग यहां पे जो परतरबन पुनरवास नीती है जो लोग विस्थापित हो गया है उसका नीती है या फिर आपका जो है रोजगार के म सब्सक्राइब करेंगे नियोजनिती के नाम पर 2018 से लेकर अभी तक बनाये जा रहा है लेकिन कोई वाज उठाने माला कोई निता नहीं है लोग भी सरकार आती है और नियोजनिती चेंज करती है ऐसा क्यों करती है जानने के लिए हम मैं बताता हूं यह सरकार आएगी तो य सब्सक्राइब करेंगे ताकि हम लूट सकें सुनिए भाई लोग ध्यान दिजेगा इबतिया को इते यहां हम लोग बोल रहा है इतना चिला रहें गला पाड रहें बतिया उन लोग भी देखेगा और लाश्ट में कान इसकर्ष निकालेगा बता है अरे इस अब बीजेपी वाला नहीं करवा रहा है हम लोग का खून जो दोड़ रहा है न सरीर में नवक्री पाने के लिए और घर परिवार बसेगा और कोई नहीं करवा रहा है इसलिए आप इभी मत सोचिएगा कि यह सब बीजेपी बढरी बात सुन लिजेए बीजेपी भी रोजगार रोजगार यहां पर रोजगार नहीं दिया थे वहाँ का इस्तमाल किये और उसके बाद से जो है सीबू सोरेन एमन सोरेन की सरकार आई वो लोग भी इस्तमाल कर रहे हैं मैं सीधा सीधा एक बात कह रहा हूं कि जो भी सरकारों ने यहां के जो छात्र है जो मूलवासी है उनकी नौकरी के लिए आप जो है खतियान अधारी बात करते हैं बिल्कुल दीजिए हम लोग भी मांग करते हैं लेकिन एक कमिटी बनाई है और उस कमिटी की रिपोर्ट सार जो निक होनी चाहिए कि भाई यह सही है या गलत है क्योंकि अब हर बार खेला करके निकल जाते हैं लोग बेकूब बनाते हैं और आपस मिलाड़ते हैं इसलिए मैं मांग करता हूँ आपका चैनल के माध्यम से की खतियान इधारी नियोजनिती बने लेकिन दुनिया का सबसे अमीर राज कौन सा है मैं भारत का नहीं पूछ रहा हूं सिर्फ भारत का नहीं बोल रहा हूं मैं पूरी दुनिया का गुलोब उठाके देख लेना सबसे अमीर राज जारकंड है क्योंकि इसके पास सबसे ज्यादा खनी संपदा है और सबसे ज्यादा बेरोजगारी कहा है और सबसे ज्यादा भरष्ट चार कहा है जरकंड में अर उसका कारान सिर्फ और सिर्फ हम है क्योंकि हमें अलग-अलग मुद्धों में बांट दिया गया है कोई खतियान के लिए लड़ रहा है कोई जाती के लिए कोई धर्म के लिए कोई स्वाइड के लिए कोई आदिवासी के लिए और हम लोग अपस में लड़ रहा है नेता जी लोग जो है मलाई खा रहा है वह नीज वहां पर देखी है कि जारखन में यहां पर चार गुना से अधिक भी जारखंड को सिर्फ और सिर्फ लूटने के लिए बनाया गया क्योंकि छोटा राज हो जाएगा इसका खनी संपदा को लूटा जाएगा कोई आवाज नहीं उठाएगा जब जारखंड विहार एक साथ था बड़ा राज था अगर लूटता था तो भागलपूर से आवाज उठा था लेकिन दोनों राज को बाटके दोनों राज को खूब लूटा गया बाकि यहां से हमारा ये प्रियास कैसा लगा जैपी सी के बच्चों का भविस्य के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना और सरकार जो लूट रही है उसका रेलाई होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए इस पर भी आप लोग अपना राय जरूर रखना जाहिंद